और आएए अब ऐसे गाउं की बात करते हैं च्छतिस गड़ के ऐसे गाउं की जो लोहे की ख़दान के बीच में बसा है और यहां के लोग पतहाल जीवन जीने को मजबूर है इस गाउं में जिंदिगे अस्पिताल पहुचने से पहले ही तम तोड़ देती हैं मीलो पैदल का स पर होसले पस्त कर देता है देखिए कैसे लोहे की खार में बसा यह लोहा गाउं सरकार के पहुच से कोसो दूर है यह 36 राज्य के दंतिवाड़ा जिले का लुहा गाव इस गाव को लुहा गाव इसले कहा जाता है क्योंकि ये बैला डीला लोही की पहाड़ियों के पीचों बीच बसा है आजादी के इतने साल बाद भी यहां के लोग मुलभुत सुविधाव से बंचित रहते हैं देश की नौरत्न कंपनी में से एक NMDC इस शेत्र से लुहे का खनन करती है लेकिन इस लुहे की खान में बसा ये लुहा गाव सरकार की पहुत से होसो दूर है जिला मुख्याले से 70 किलो मीटर दूर ये गाव कुआ कोंडा ब्लॉक की ग्राम पंचायत हिरोली का आश्रित ग्राम है NMDC ओफिस के चेट पोस्ट के पास से यहां पहुँचने का मार्ग है कुछ दूर डावन सड़क तक आने के बाद लगभग 12 किलो मीटर लंबा रास्ता पैदल तय करना पड़ता है इस गाव में पहुचने के लिए लगभग 10 पहाडियों को पार करना पड़ता है ऐसे कठीन मार्ग से रोसाना ये गाव के लोग अपनी जिंदगी की जंग लड़ है इस मार्ग से पैदल राशन और दैनिक उप्यों की सामान को लाना ले जाना करना है लोहा गाव में लगभग 20 परिवार में 150 लोग रहते हैं लेकिन इन सभी के पास अपनी पहचान के लिए कोई दस्तावेस नहीं ना इनके पास आधार कार्ड है और ना ही राशन कार्ड सरकाली राशन का फायदा इन सभी ग्रामिलों को नहीं मिल रहा सरकार की तमाम योचनाए इनकी तेहलिस पर आज तक नहीं पहुची प्रिशासन ने इनकी सूद आज परितर नहीं ली गाउं के लोग अपनी जल जंगल समीन को छोड़कर नहीं जाना चाते लोहागाउं के लोग पहाडियों से रिसकर आ रहा गंदा पानी पीने को मजबूर है जिस जगे पर पानी निकलता है उसी के बाजू से लाल पानी का नाला जाता है पारिश में ये नाला भर जाता है तो पानी के लिए जद्व जहत बढ़ जाती है हाला कि यहां के अधिकारी समय समय पर उचित मुआजा दिये जाने की बात कहते हैं तुरंगे लावा जो अंधुनी शेक्र है तुमा कुंडा ब्लॉक में उन जखों में के लिप्स जो एक मात्या में जिससे बोर कराएंगे और वहां की लोगों को पेज़ा लुक्त कराएंगे नियुक्त कराएंगे और उन लोगों को जो लाल पानी भाइत उनकी लिए वहां पे शूदा आयार्पी जो लगाते हैं प्रिड़ा के मात्या में से बिलगत कराएंगे अभी हमारे पर पास बोर करामें के पेंडर अपन मिलगत कराएंगे जिससे लगार जल्द ही हमारती प कि हम जो भी कारवग करना चाहेंगे अपने इस्तर चाहेंगे और उनकी इस्तर चाहें उनका फूरा स्योग करेंगे अपन्दा कर बहुत यह अंद्री चेटर लावा जो जहां की बहुत ही पहुच भी है वहां पर कोई फी हेंट पंप भी भागवारक होनी तनी है क्यों कि बहुत ही दो तीम पहाड़ी क्रास करने बाद हम पहुच जाते हैं हमने केलिफ श्तर मात्यम जिसको वहां पर दे जाकर मतर्व करणा चाहिए तो जो पूर अभी घराए है पनी कर हें बादू किसी ऑ छेंटर में जब उढ़ार तो फेंचा को एक आस आ सिक sniff आ होगा यहां दो मैं जिस चेंटर में हुँ यह कि आते हैं और कि करनowania ठ hers in बीच में लोहा गाउं में मैं अभी खड़ा हूँ लोहा गाउं यानि कि चारो तरफ लोहे से घिरा हुआ एक गाउं यहां के लोगों को हमने देखा कि बहुत सारी समस्याओं से यहां से के जो लोग है वो जूज रहे हैं एनमडीसी का आस्रित गाउं है यह और यहां के पानी से परेसान नजर आ रहे हैं इस लोहे गाउं में लगबग 15-20 घर हैं और 100-500 इनकी जन संख्या है आपको दिखा दूँ आज के समय में जब लोग मिनरल वाटर का सेवन करते हैं बिसलरी पिया करते हैं वैसे वैसे समय में भी आज इस लोहा गाउं के लोग अपनी तक अपनी आती है चेत्र का विकास होता है यहां चेत्र का विकास नहीं चेत्र की जंता परेसान होती दिखाई दे रहे हैं इस गाउं के लोग परेसान होते दिखाई दे रहे हैं यही वह पानी है जिस पानी को पी करके यह गाउं के लोग अपने जीवन को जीने के लिए से और किन समस्यां कीन किन परिफानियों से क्योंकि हमने गавать में और और भी लोगों से बात की लोगों ने बताया कि आज तक इस गाओं में घ्राम सचीव का चेहरा किसी ने नहीं देखाए गाओं एक लंबा सफ़र करते हैं राषन लेने के लिए आज यहां पर मैं आपको दिखाऊंगा हमारे साथ में एक ग्रामिर भी है जिनकी जो समस्या थी यह बोलते हैं कि चेक डेम बनाने से इनकी समस्या का समाधान होने की बात कही जा रही थी लेकिन चेक डेम बने भी तो बने कैसे चन्नु जी यह बताएं कि यह बताएं कि क्या क्या परसानिया है यह यह परसानिया है यह परसानिया हो जा रहा है ना पानी का परसानिय हो जा रहा ह। लाल पानियकी पर सार्फी निका परसानिया ह। यह मैं detta कर से मैने दिखा मेरा यह और च्टीव लगवितपने हम तो और ऑर शाम सयी है आपकी घोन कष़र एक और नहीं रहें है तो और क्या समझ लगे के बार मायोंकित बार्लेंह कि वह जैसे कि यह बता रहे थे कि गाउं में सच्यू का भी आना नहीं होता है और बड़ी सारी समस्या आप देख सकते हैं कि यह लाल पानी बहुत ऐसा समय आता है जब इसको भी इने पीना पड़ता है एक आज के समय में जारोगा तो अज के समय में बड़ी तकलीफ वाली बात है कि लोह नगरी के बीच में बसा ये लोहा गाउं पीनी के पानी से भी मुहताज है एक और चीज आपको बताना चाहूंगा कि ग्राउं के जो लोग हैं उनको यहां पर स्वास्त व्यवस्था भी चाहिए और साथ ही साथ इसकूल भी यहां पे नहीं है जिसे बच्चे जो है में भी सरकार को ध्यान करके इन ग्रामिलों के समस्या का समाधान करना चाहिए लोहा गाउं से मैं और जुन पांडे साथ ना नियूज